तो गाइज़ आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कोई भी आदमी अपना डबल रोल लेकर और अब फूंक मारने पर उसकी लंबाई एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है वीडियो की editing, वो मैं आपको बता नहीं सकता, बट आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है क्योंकि आज की वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो भैया बिना स्किप के वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। उसके लिए अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट कर लेना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को आल पर प्रेस ज़रूर कर लिया करो क्योंकि इससे हमको डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले भाई पहुंच जाता है और मेरी आप वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पा जाओगे। तो सिंपली से अब आपको वीडियोस को रिकॉर्ड कर लेना है। मैंने अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर लिया है और यहाँ से मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपको मीडिया के ऑप्शन पर चले जाना है और जो आपने वीडियो को रिकॉर्ड किया है यहाँ से ईजिली से ले लेना है। तो ये वाली वीडियो हमने रिकॉर्ड की थी, तो इस वाली वीडियो को हमने ले लिया है और लेने के बाद स्टार्टिंग का थोड़ा इतना काट कट कर देना है। वीडियो पर क्लिक करने के बाद इस पर मतलब ट्रिम स्प्लिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, कैंची टाइप का जो ऑप्शन आता है, और आपको ट्रिम लेफ़्ट कर देना है और लास्ट की जो वीडियोस थी उसको थोड़ा कट यहाँ से कट कर देना है इस प्रकार से। जहाँ पर ये देखना स्टार्ट कर देता है इस प्रकार से वीडियोस को कट कर देना है। यहाँ से आपको वीडियोस को लास्ट के कट कर देना है। तो आपको वीडियो पर क्लिक होने देना है और आपको ट्रिम राइट कर देना है इस प्रकार से। अब आपको क्या करना है कि वो क्या करना है, यहाँ से एक फ़ोटो ले लेनी है और अपनी फ़ोटो की एक पीएनजी बना लेनी है। तो सिंपली से आप अगर पीएनजी नहीं बना पाते हो तो आप मुझको कमेंट कर दीजिए, मैं आपको बता दूंगा कि आप पीएनजी कैसे बना पाओगे। तो सिंपली से आपको क्या करना पड़ेगा, हमने पीएनजी बना ली है तो आपको यहाँ से ले रहा हूँ, आप भी इस प्रकार से ले सकते हो। तो ये हमने पीएनजी अपनी बनाई हुई थी, यहाँ से हम ले रहे हैं और इसको आपको करना कुछ नहीं है, इस प्रकार से एकदम से छोटा करके यहाँ पे रख देना है इस प्रकार से। तो छोटा यहाँ से एकदम से इस प्रकार से अटैच कर देना है इस प्रकार से, और इसके एकदम से साइज, हाँ अब सही है। अटैच करने के बाद सिंपली से अब भाई यहाँ पर आपको सही से समझना होगा, यहाँ पर सही से समझना होगा और आपको वीडियो पर क्लिक करना होगा इस प्रकार से। वीडियो पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर भाई इस जो आपको इस चाबी का ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और क्लिक करने के बाद वीडियो को हल्के से थोड़ा चलाना होगा और फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा और आपको वीडियो को थोड़ा इस प्रकार से उठाना होगा और इसकी साइज़ को एकदम से थोड़ा हल्के से बड़ा करना होगा इस प्रकार से। फिर आपको वीडियोस को हल्के से चलाना होगा और प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना होगा। फिर आपको इस वीडियो को इस प्रकार से ऊपर उठाना होगा और आपको इसकी साइज़ को इस प्रकार से बड़ा कर देना होगा। तो फिर से आपको हल्के से बढ़ाना होगा इस प्रकार से।
और बढ़ाने के बाद फिर इसकी साइज़ को एकदम से इस प्रकार से कर देना है और इसकी साइज़ को इस प्रकार से बड़ा कर देना है। फिर आपको हल्के से इस प्रकार से बढ़ाना है और प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है। फिर आपको इस प्रकार से ऊपर करना है और इसको सही से साइज़ को बढ़ा देना है। फिर आपको साइज़ इसकी बढ़ाना है और प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और फिर इसकी साइज़ को इस प्रकार से ऊपर करना है और इसकी साइज़ को इस प्रकार से बड़ा कर देना है। फिर आपको हल्के से देखना है और ये ज़्यादा उठ गया तो इसको यहाँ से हल्के से देखना है और प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और इस प्रकार से इतना करना है और करने के बाद इस प्रकार से साइज़ इसकी बढ़ा देना है। फिर आपको इस पर ऊपर कर देना है और इसकी साइज़ को इस प्रकार से कर देना है। अब आप वीडियोस को एक बार चला के देख सकते हैं। तो ये प्र, इस प्रकार से ये बड़ा होता चला जा रहा है। इस प्रकार से देखिए भाई इतना बड़ा हो गया एकदम से। तो आपकी वीडियो मतलब बन के तैयार हो चुकी है और इसको आप सेव कर सकते हो ईजिली से इस प्रकार से देखिए। ये मतलब पहले तो ये फूंक मार रहा है और फूंक मारने के बाद ये इसकी साइज़ बढ़ने लगती है तो ये ऊपर देखने लगता है एकदम से बढ़ गया। तो आपकी वीडियो बन के तैयार हो चुकी है। इसको आप ईजिली से यहाँ पर क्लिक कर कर करने के बाद आप इसको सेव कर सकते हो।